Hello everyone, welcome to YCT book official. कैसे हैं आप सब लोग? सब लोग I hope कि सब अच्छे होंगे, सबकी पढ़ाई अच्छी चल रही होगी। चलिए वापस से सारे लोग लाइव आ जाइए। हम लोग क्वेश्चंस डिस्कस कर रहे थे तो उसी सीरीज में आज आगे बढ़ने वाले हैं। आज हम कॉर्डेटा के ही क्वेश्चन डिस्कस करेंगे, ठीक है। लास्ट सीरीज की बात करें तो ला, लास्ट सीरीज में भी कॉर्डेटा के कुछ क्वेश्चन डिस्कस किए थे, उसी सीरीज में आज हम लोग आगे बढ़ने वाले हैं। तो चलिए सभी लोग session को लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए और सभी लोग लाइव आ जाइए फटाफट से, ठीक है। अपने आज के session की शुरुआत करते हैं हम लोग। चलिए सभी लोग फटाफट से लाइव आ जाइए और session को शेयर कर दीजिए एक बार जोरदार तरीके से, और सभी लोग जुड़ जाइए। चलिए स्टार्ट करते हैं अपना session. फाइलम कॉर्डेटा की अगर बात करें तो देखिए कॉर्डेटा में हमने क्वेश्चंस डिस्कस किए थे, उसमें हमने देखा था कि कॉर्डेटा को अगर इनिशियली देखे जाएं तो उनके पहले फीचर्स देखे थे, पहले सबसे इंपॉर्टेंट करेक्टर्स देखे थे जो कि डिफाइन करते हैं कि किनको कॉर्डेटा में रखा जाएगा और किसको कॉर्डेटा में नहीं रखा जाएगा। उनमें अगर प्राइमरी फीचर की बात करें तो जैसे कि हमने देखा था कि प्रेजेंस ऑफ नोटोकॉर्ड, नोटोकॉर्ड की प्रेजेंस एक ऐसा आधार था जो बता रहा था कि कौन सा कॉर्डेट में शामिल होगा और कौन सा नॉन कॉर्डेट में होगा। That means कि जिनमें हमने देखा था नोटोकॉर्ड प्रेजेंट होगा, है ना, जिनमें देखा था कि नोटोकॉर्ड क्या थी, प्रेजेंट थी, उनको हमने कहा था ये कॉर्डेट में रखा जाएगा, है ना। किस में रखा जाएगा, कॉर्डेट्स में। और दूसरी चीज क्या थी, इनमें सिंगल क्या था, हॉलो नर्व कॉर्ड प्रेजेंट था डोर्सल साइड पे। अगर इसको बात करें तो इसी को नोटोकॉर्ड बोला गया था, ठीक है। तो ये सबसे इंपॉर्टेंट फीचर था। उसके बाद अगर बात करें फाइलम कॉर्डेटा की, तो फाइलम कॉर्डेटा को हमने तीन ग्रुप में फिर डिवाइड किया था। पहला था, अगर आपको याद हो तो वो था यूरोकॉर्डेटा, यूरोकॉर्डेटा। दूसरा था सिफेलोकॉर्डेटा, सिफेलोकॉर्डेटा, और नेक्स्ट था वो था क्या, यूरोकॉर्डेटा, सिफेलोकॉर्डेटा और फिर था वर्टिब्रेटा, है ना। तो ये तीन ग्रुप में हमने आ, तीन ग्रुप में हमने क्या किया था, डिवाइड किया था पूरे कॉर्डेटा को। उसके बाद अगर वर्टिब्रेटा की बात करें तो वर्टिब्रेटा में हमने देखा था कि ऐसे एनिमल्स आ रहे थे जो अपने नोटोकॉर्ड को क्या क्या कर रहे थे, एडल्ट स्टेज तक आते आते वो अपने नोटोकॉर्ड को वर्टिब्रल कॉलम के थ्रू क्या करते हैं, रिप्लेस कर देते हैं। किसके द्वारा, वर्टिब्रल कॉलम से इसको क्या करते हैं, रिप्लेस कर देते हैं नोटोकॉर्ड को। तो वहां पर हमने देखा था, यहाँ पर इनको फिर हमने बोला था वर्टिब्रेटा, ठीक है। चलिए तो आ जाते हैं वापस से अपने क्वेश्चंस पर, क्वेश्चंस पे बात करते हैं और बीच-बीच में जो चीजें आती जाएंगी उनको हम देखते जाएंगे। देखिए पहला क्वेश्चन है, pick up, pick up the organism that emits light. आपको इनमें से बताना है कि कौन सा ऑर्गेनिज्म है जिसमें से लाइट उत्पन्न होती है, या फिर आप कहो कि उसमें क्या है, बायोलुमिनेंस की प्रॉपर्टी देखने को मिलती है। क्या देखने को मिलती है? बायोलुमिनेंस, ठीक है। चलिए, कौन सा इनमें से ऑर्गेनिज्म है जिनमें बायोलुमिनेंस या फिर कहें कि उसकी बॉडी में लाइट देखने को मिलेगी? फर्स्ट ऑप्शन है पायरोसोमा, बी ऑप्शन है मिटिलस, सी ऑप्शन है पोंटोबडेला एंड डी ऑप्शन है एपल्सिया, ठीक है। चलिए, बायोलुमिनेंस या इसी को हमने जैव प्रदीप्ति बोला था, तो आपको बताना है कि इनमें से कौन सा एक एनिमल है जिसकी बॉडी में ये देखने को मिलता है, ठीक है। चलिए, अगर बायोलुमिनेंस की बात करें तो आपको पता है कि बायोलुमिनेंस सबसे पहले जो हमने पढ़ा था वो पढ़ा था फाइलम टीनोफोरा के मेंबर्स में, है ना। अगर आपको ध्यान हो तो वहां पर हमने देखा था टीनोफोरन्स के मेंबर में ये स्पेशल करेक्टर था कि उनके जो ऑर्गेनिजम्स थे या जो भी जीव थे उनमें बायोलुमिनेंस, जिसको हमने जैव प्रदीप्ति बोला था, वो देखने को मिलता है। उनकी बॉडी से क्या होता है, एक विशेष रूप के केमिकल्स या कह लें कि सबस्टेंस रिलीज होते हैं, जिनसे उनकी बॉडी में जब वो मूव करते हैं तो वहां पर लाइट उत्पन्न होती है, जिसको हमने बायोलुमिनेंस बोला था। ये चीज एक जगह और देखने को मिलती है यूरोकॉर्डेटा के मेंबर में, ठीक है। ये है फायरोसोमा, ठीक है। पायरोसोमा में क्या होता है, यहाँ पर भी एक तरह का बायोलुमिनेंस देखने को मिलता है, ठीक है। बायोलुमिनेंस आपको पता है कि एक फिनोमिना है जहां पर क्या होती है, लाइट देखने को मिलती है। चलिए, तो क्या हो जाएगा, ऑप्शन फर्स्ट हो जाएगा यहाँ पर करेक्ट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं, question number two, in which among the following animals retrogressive metamorphosis is found. इनमें से कौन सा एक ऑर्गेनिज्म हमने देखा था कि क्या चीज होती है रेट्रोग्रेसिव मेटामॉर्फोसिस की बात करें तो यहाँ पर हमने देखा था कि जब क्या है, जब लार्वल स्टेज में कोई कोई भी ऑर्गेनिज्म ग्रो कर रहा होता है तो उसमें क्या होते हैं, उसमें डेवलप करेक्टर ज्यादा होते हैं, और जब वो फिर सेकंड स्टेज में जाता है, एडल्ट स्टेज में, तो वहां पर क्या होते हैं, वहां पर करेक्टर्स कंपैरेटिवली कम पड़ जाते हैं, है ना। ये देखा था हमने, ये देखने को मिलता है हमें यूरोकॉर्डेटा के मेंबर्स में, ठीक है। रेट्रोग्रेटिव मेटामॉर्फोसिस कहाँ देखने को मिलती है, ये देखने को मिलती है यूरोकॉर्डेटा के मेंबर्स में। ऑप्शन बी हो जाएगा यहाँ पर करेक्ट आंसर, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ मूव करते हैं। अगला क्वेश्चन है, at retrogressive at retrogressive metamorphosis the urochordates larva. Urochordates larva में जब रेट्रोग्रेसिव मेटामॉर्फोसिस होती है तो क्या होता है, हमने अभी देखा कि ये मेटामॉर्फोसिस कहाँ पर देखने को मिली थी, यूरोकॉर्डेटा में। उसके लार्वल स्टेज में और उनके एडल्ट स्टेज में क्या अंतर होता है, ठीक है, वही बताना है आपको। यहाँ पर पूछा है आपसे लार्वल स्टेज के बारे में। पहला दिया है लॉस ऑफ नोटोकॉर्ड, उसमें सॉरी बात कर रहे हैं किसकी, रेट्रोग्रेटिव मेटामॉर्फोसिस की, और वो भी कहाँ पर, यूरोकॉर्डेटा के लार्वल में, लार्वल स्टेज में। यहाँ पर दे रहा है कि इसमें नोटोकॉर्ड का लॉस हो जाता है, लॉस ऑफ टेल, ठीक है। सी ऑप्शन दिया है experience reduction of nervous system to a visceral ganglion. क्या होता है कि जब लार्वल कंडीशन है वहां पर नर्वस सिस्टम डेवलप है, और जब वो एडल्ट में जाता है तो क्या होता है, वो विसरल गैंग्लियन में, विसरल गैंग्लियन में क्या होता है, कन्वर्ट होता है। दैट मीन्स कि हायर से लोअर की तरफ आ रहा है, ठीक है, ऑल ऑफ द एबव, या फिर ये सारी चीजें होती हैं, ठीक है। आपको बताना है रेट्रोग्रेटिव मेटामॉर्फोसिस जबकि जब हो रही है कहाँ पर, लार्वल स्टेज में जब यूरोकॉर्डेटा के मेंबर्स में देखने को मिलती है तो कौन से चेंजेस होते हैं उनमें, कौन सी चीजें हैं जो रेट्रोग्रेटिव मेटामॉर्फोसिस को दर्शाती हैं, ठीक है। चलिए तो देखिए यहाँ पर हमने देखा है कि जो लार्वल स्टेज होती है यूरोकॉर्डेटा की वो मच डेवलप होती है अदर देन जो एडल्ट स्टेज होती है ना। जो एडल्ट यूरोकॉर्डेट्स होते हैं उनमें अगर बात कर लें तो जैसे नोटोकॉर्ड की बात कर लें वो लार्वल स्टेज में प्रेजेंट होता है, टेल में प्रेजेंट होता है। लार्वल स्टेज में भी आप ध्यान रखेंगे नोटोकॉर्ड कहाँ पर प्रेजेंट होता है, तो नोटोकॉर्ड यूरोकॉर्डेटा के टेल वाले पार्ट में प्रेजेंट होता है जब वो लार्वल स्टेज में होता है, ठीक है। उसके बाद जब वो एडल्ट में आता है तो वो डिजनरेट हो जाता है, या फिर कहें कि वो रिड्यूस हो जाता है, ठीक है, ये लॉस हो जाता है। दूसरी चीज है कि जब लार्वल स्टेज होती है तो वहां पर क्या होता है, एक्सपीरियंस नर्वस सिस्टम डेवलप हुआ होता है, और जब वो एडल्ट की तरफ बढ़ता है तो फिर वो कन्वर्ट हो जाता है एक तरह से विसरल गैंग्लियन में, ठीक है। तो ये सारी चीजें आपको देखने को मिलती हैं रेट्रोगेटिव मेटामॉर्फोसिस यूरोकॉर्डेट्स के लार्वा में, ठीक है। तो यहाँ पर आप कहोगे all of the above is the correct, ठीक है, ये सारे के सारे करेक्ट है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है mode of feeding in tunicates is. Tunicates में जो फीडिंग का या खाने का जो मूवमेंट, सॉरी फीडिंग का जो मोड है वो क्या है, एक्रोफेगस होते हैं, पैरासिटिक होते हैं, सीलियरी होते हैं, या फिर मिक्सोट्रॉपिक होते हैं। आपको बताना है टूनिकेट्स में किस तरह का फीड, किस तरह का मोड ऑफ फीडिंग पाया जाता है, या फिर वो खाना किस किस तरह से लेते हैं, ठीक है। चलिए बताएंगे। तो देखिए इनमें होता है सीलियरी, ठीक है, सीलिया प्रेजेंट होती है और इन्हीं सीलिया की मदद से ये फूड को कैप्चर करते हैं, देन उसको खाते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ, क्वेश्चन नंबर फाइव देखते हैं।
Outer covering of tunicates is formed by, tunicates again उसी का क्वेश्चन है, इनके आउटर कवरिंग किस चीज की बनी होती है आपको बताना है। टूनिसिन की बनी होती है, सेलुलोज की बनी होती है, काइटिन की बनी होती है या फिर ऑल ऑफ दीस, ये सारे सबस्टेंस वहां पर देखने को मिलते हैं। आपको बताना है टूनिकेट्स की जो एक्सोस्केलेटन है या आउटर कवरिंग है वो किस चीज की बनी होती है, तो आप इससे समझ सकते हो ये बनी होती है टूनिसिन की, इसीलिए इनको टूनिकेट बोला भी जाता है। ठीक है, ऑप्शन क्या हो जाएगा, फर्स्ट हो जाएगा यहाँ पर करेक्ट आंसर। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन नंबर सिक्स देखते हैं। क्वेश्चन है the protochordate that does not have a heart, respiratory pigment, blood corpuscles but perform respiration through the external body surface is. ऐसे कॉर्डेटा या ऐसे प्रोटोकॉर्डेटा जिसमें ना तो क्या है, इनमें ना तो हार्ट प्रेजेंट है, ना तो इनमें कोई रेस्पिरेटरी पिगमेंट देखने को मिलता है, जैसे कि बात कर लें हीमोसाइनिन हो गया, हीमोग्लोबिन हो गया, ठीक है, ये रेस्पिरेटरी पिगमेंट इसमें नहीं है, ना तो इनमें कोई ब्लड कार्पसल्स है लाइक कि आरबीसी, डब्ल्यूबीसी, ठीक है, या ब्लड प्लेटलेट्स, कोई भी कार्पसल्स नहीं है, बट फिर भी ये क्या करते हैं, रेस्पिरेशन करते हैं through their external body surface. That mean कि ये अपनी स्किन के द्वारा क्या करते हैं, रेस्पिरेशन करते हैं। ये कौन से हैं, पहला दिया है ऑइकोप्लूरा है, दूसरा दिया है डोलियो, डोलियोलम है, सी ऑप्शन दिया है ब्रांकियोस्टोमा है, एंड डी ऑप्शन दिया है पायरोसोमा है। आपको बताना है इनमें से कौन से ऑर्गेनिजम्स हैं जिनमें ना तो हार्ट है, ना तो उनमें रेस्पिरेटरी पिगमेंट है कोई, ना तो उनमें कोई ब्लड कार्पसल्स हैं, बट फिर भी वो रेस्पिरेशन कर रहे हैं। और रेस्पिरेशन की बात करें तो कैसा कर रहे हैं, एक्सटर्नल बॉडी सरफेस के द्वारा, या आप इसको कहोगे कि किसके द्वारा कर रहे हैं, स्किन के थ्रू वो अपना रेस्पिरेशन करते हैं। ठीक है, चलिए तो आपको पता है ये कौन सा है, ये है ब्रांकियोस्टोमा। ब्रांकियोस्टोमा इनको लेंसलेट बोला जाता है। क्या बोला जाता है, लेंसलेट बोला जाता है। और आपको पता है ये किसके मेंबर है, ये है सिफेलोकॉर्डेटा के मेंबर है ना, सिफेलोकॉर्डेट्स होते हैं, ठीक है, सिफेलोकॉर्डेटा के मेंबर हैं, लेंसलेट बोला जाता है जनरली इनको। तो इनमें देखिए, इनमें ना तो हृदय डेवलप होता है, हार्ट डेवलप है, ना इनमें कोई रेस्पिरेटरी पिगमेंट है, ना ही इनमें अगर बात कर लें रेस्पिरेशन के लिए कोई एक्स्ट्रा ऑर्गन है, ना कोई ब्लड कार्पसल्स है, बट फिर भी ये किसके थ्रू रेस्पिरेशन करते हैं, तो ये अपनी जनरल बॉडी सरफेस के द्वारा क्या करते हैं, रेस्पिरेशन करते हैं, गैस एक्सचेंज करते हैं। ठीक है, ये है ब्रांकियोस्टोमा या इन्हीं को लेंसलेट बोला जाता है, सिफेलोकॉर्डेटा के मेंबर्स हैं ये। ठीक है, चलिए ध्यान रखिएगा, ऑप्शन सी हो जाएगा यहाँ पर करेक्ट आंसर।
आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। The outer most covering of the egg of house fly. House fly उसकी जो आउटर कवरिंग है वो किस चीज की बनी होती है, ठीक है। हाउस फ्लाई का जो एग है उसकी जो आउटर कवरिंग है, ठीक है, अंडे के जो बाहरी सतह पर होता है वो क्या होता है, काइटिन होता है, कोरियोन लेयर होती है, विटेलिन मेम्ब्रेन होती है या फिर प्लाज्मा मेम्ब्रेन होती है, ठीक है। Outer most layer of egg in house fly, house fly के जो, अ, हाउस फ्लाई का जो अंडा है उसकी जो आउटर कवरिंग है वो किस चीज की बनी होती है आपको बताना है। तो देखिए ये बनी होती है कोरियोन लेयर की, ठीक है, ऑप्शन बी हो जाएगा, ध्यान रखेंगे, ठीक है। आउट, अ, क्या है आउटर लेयर किस चीज की बनी है तो आप बताओगे कोरियोन की बनी होती है। चलिए आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर एट देखते हैं। नेक्स्ट है solenocytes are associated with. Solenocytes ये किस चीज से एसोसिएट रहती हैं? फर्स्ट ऑप्शन है रेस्पिरेशन से, बी ऑप्शन है डाइजेशन से, सी ऑप्शन है एक्सक्रीशन से एंड डी ऑप्शन है न्यूट्रिशन से। सोलेनोसाइट्स का काम क्या होता है बेसिकली आपको ये बताना है, ठीक है। ये आप कह सकते हो कि ये किस चीज में इन्वॉल्व होती हैं, कहाँ पर आपको देखने को मिलती हैं। चलिए चलिए बताना है आपको कहाँ पर देखने को मिलती है। तो देखिए सोलेनोसाइट्स क्या होती हैं, ये फ्लैजिलेटेड सेल्स होती हैं, पहले तो ये ध्यान रखेंगे, ठीक है। कैसी होती हैं? फ्लैजिलेटेड, फ्लैजिलेटेड सेल्स होती हैं जो कि हेल्प करती हैं एक्सक्रीशन में पाई जाती हैं। अगर बात कर लें सोलेनोसाइट्स कहाँ पर देखने को मिलते हैं, वर्टिब्रेट्स में, सॉरी लोअर वर्टिब्रेट्स में बात करें तो ये सिफेलोकॉर्डेटा में किसका काम करती है, एक्सक्रीशन का काम करती है, ठीक है। जो भी नाइट्रोजनस वेस्ट हैं उनको रिमूव करने के लिए ये यूज की जाती हैं, ठीक है। ऑप्शन सी हो जाएगा यहाँ पर करेक्ट आंसर। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, question number nine, persistent notochord is the feature of which among the following. Persistent notochord किसका फीचर है आपको बताना है, कॉन्ड्रियोएक्थस का, साइक्लोस्टोमेटा का, लोए लोए का या फिर नन ऑफ द एबव। आपको बताना है इनमें से किसका मेंबर है, सॉरी किसका एक फीचर है परसिस्टेंट नोटोकॉर्ड। परसिस्टेंट नोटोकॉर्ड का मतलब है कि notochord throughout the life vertebral column में क्या होता है, स्मॉल इनपरफेक्ट नर्व या फिर कहें कि उसमें नोटोकॉर्ड में वो डेवलप होती हैं, या आप सीधे सीधे कह सकते हो कि पूरे लाइफ में डेवलप रहती हैं, ठीक है। वो कौन से हैं तो आपको पता है साइक्लोस्टोमेटा है, कॉन्ड्रियोएक्थस है, सी ऑप्शन दिए है लोए, लोए लोए, या फिर लास्ट ऑप्शन है नन ऑफ द एबव।
तो यहाँ पर आप बताओगे ये है साइक्लोस्टोमेटा, ठीक है, ऑप्शन बी हो जाएगा साइक्लोस्टोमेटा। कॉन्ड्रियोएक्थस की बात कर लें, आपको पता है इनको जनरली क्या बोलते हैं, कार्टिलेजिनस फिशेस बोलते हैं, जिनमें क्या है, जिनमें बहुत सारी बड़ी मछलियां आती हैं। चलिए ठीक है, आगे बात करेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर टेन देखते हैं। An animal which has a notochord throughout its life, एक ऐसा एनिमल जिसमें नोटोकॉर्ड उसकी पूरे लाइफ साइकिल में देखने को मिलता है। फिश है, एम्फीऑक्सस है, बर्ड्स है या फिर स्नेक है। आपको बताना है इनमें से कौन सा एक एनिमल है जिसके पूरे लाइफ साइकिल में क्या होता है, नोटोकॉर्ड देखने को मिलता है, ठीक है। अच्छा, यहाँ पर आप कंफ्यूज मत होइएगा, एक तो दिया है नोटोकॉर्ड की प्रेजेंट, आपसे नोटोकॉर्ड पूछा है, आप वर्टिब्रल कॉलम से कंफ्यूज मत होइएगा। देखिए यहाँ पर एग्जैक्ट आंसर है एम्फीऑक्सस, क्यों? क्योंकि एम्फीऑक्सस में पूरी इसकी लाइफ भर में नोटोकॉर्ड होता है। बाकी अदर बात कर लें, फिश हो गया, बर्ड्स हो गए और स्नैक्स हो गया, ये आपको पता है वर्टिब्रेट्स के मेंबर हैं और इनमें जो वर्टिब्री सॉरी इनका जो वर्टिब्रल कॉलम है, वर्टिब्रल कॉलम ये क्या होता है, जगह ले लेता है किसकी, नोटोकॉर्ड की, है ना, ये रिप्लेस कर देता है नोटोकॉर्ड को। तो ये कंफ्यूज मत होइएगा, इनमें भी notochord as a vertebral column present होता है, बट यहाँ पर आपसे नोटोकॉर्ड पूछा है, ठीक है, कि notochord throughout the life कहाँ पर देखने को मिलता है, तो आप बताओगे एम्फीऑक्सस में, ठीक है। बाकी बर्ड्स में बात कर लें, स्नेक्स में बात कर लें या फिर बात कर लें किसमें, फिशेस में, तो यहाँ पर वर्टिब्रल कॉलम देखने को मिलता है जो कि नोटोकॉर्ड को रिप्लेस करके होता है, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। Which of the following is not the example of marine fishes? इनमें से कौन सी एक मेराइन फिशेस का एग्जाम्पल नहीं है? फर्स्ट दिया है लेबियो, दूसरा दिया है म्यूगिल, सी ऑप्शन दिया है हिल्सा, डी ऑप्शन दिया है सार्डिनेस। आपको बताना है इनमें से कौन सी एक मेराइन फिश नहीं है, ठीक है। मेराइन फिशेस की बात कर लें तो आपको बताना है कि इनमें से कौन सी मेराइन फिश नहीं है, ठीक है। चलिए म्यूगिल हो गई, हिल्सा और सार्डिनेस, ये मेराइन, इसमें अगर बात कर लें तो कौन सी नहीं है, लेबियो ये मेराइन नहीं है बल्कि ये एक फ्रेश वाटर फिश है, ठीक है। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ, क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व देखते हैं। The devil fish and sea hare are, devil fish, devil fish आपको पता है किसको बोलते हैं, ऑक्टोपस को बोलते हैं, है ना, किसको बोलते हैं, ऑक्टोपस। इसका कॉमन नेम कई बार पूछा जाता है, इसको बोलते हैं डेविल फिश।
और दूसरा दिया है सी हेयर। ये हैं क्या? मोलस्कस हैं, क्रिस्टीशियंस हैं, सीलेंट्रेट्स हैं, मेराइन फिश एंड मैमल्स हैं। आपको बताना है कि जो डेविल फिश और सी हेयर है ये क्या है, किस फाइलम के मेंबर हैं, तो आप समझ ही गए होंगे। ऑक्टोपस की बात कर लें और सी हेयर की बात कर लें, ये फाइलम मोलस्का के मेंबर है, ठीक है। ऑक्टोपस और सी हेयर ये किसके मेंबर हैं, तो आपको पता है ये किसके मेंबर हैं, मोलस्कस के मेंबर है, ठीक है। ऑप्शन फर्स्ट हो जाएगा। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन देखते हैं, notochord is present in the larva of. Notochord इनमें से किसके लार्वा में देखने को मिलता है? हार्डमानिया में, सिफेलो डिस्कस में, बेलेनोग्लासस में या फिर एम्फीऑक्सस के लार्वा में। <coughs> चलिए बताना है नोटोकॉर्ड इनमें से किसके लार्वा में देखने को मिलता है, ठीक है। चलिए बताएंगे। तो आपको पता है कि अगर बात कर लें यूरोकॉर्डेटा में, तो यूरोकॉर्डेटा में हम क्या देखते हैं, यूरोकॉर्डेटा यहाँ पर क्या देखने को मिलती है, यहाँ पर देखने को मिलती है रेट्रोग्रेसिव मेटामॉर्फोसिस। रेट्रोग्रेसिव मेटामॉर्फोसिस यहाँ पर देखने को मिलती है, ठीक है। अगर हम बात कर लें यूरोकॉर्डेटा तो इसमें हार्डमानिया है और हार्डमानिया के लार्वा में क्या होता है, इसमें नोटोकॉर्ड डेवलप होता है। और अगर एडल्ट में बात कर लें, एडल्ट हार्डमानिया में, तो इनमें एडल्ट में डेवलप नहीं होता है, ठीक है। तो ध्यान रखेंगे कहाँ के मेंबर्स में नहीं देखने को मिलता है। अगर आपसे यहाँ पर क्वेश्चन पूछ ले कि कौन से मेंबर हैं जिनमें <coughs> जिनके लार्वल स्टेज में आपसे पूछा जाए कि इनके लार्वल स्टेज में क्या होता है, नोटोकॉर्ड डेवलप होता है और एडल्ट स्टेज में नहीं डेवलप होता है, तो वो आप बताओगे यूरोकॉर्डेट्स के मेंबर्स में, ठीक है। इनमें इनमें रेट्रोगेटिव मेटामॉर्फोसिस देखने को मिलती है, जो कि आप बताते हो इसमें होता क्या है, तो जब लार्वल कंडीशन होती है तो वो मच डेवलप होती है as well as adult growth. Adult growth जब तक आती है तब तक, जैसे कि बात कर लें सिफिलाइजेशन की, लार्वल ग्रोथ में क्या होता है, वहां पर ब्रेन डेवलप होता है और आते आते एडल्ट स्टेज में आते आते वो गैंग्लियन में क्या होता है, रीजनरेट हो जाता है एक तरह से, ठीक है। तो ये डिक्रीज होता है, मतलब कि करेक्टर्स जो आ, मतलब बढ़ने की बजाय क्या होते हैं, कम होते हैं, तो ये ध्यान रखेंगे। चलिए ऑप्शन फर्स्ट हो जाएगा यहाँ पर करेक्ट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है स्टेटमेंट का। स्टेटमेंट फर्स्ट दिया है, Cephalochordate bears notochord all along the body throughout the life. दिया है सिफेलोकॉर्डेटा के लिए कि इनमें जो नोटोकॉर्ड है वो पूरी लाइफ में विकसित रहता है और पूरी लाइफ में अगर बात कर लें तो पूरी बॉडी में, दैट मीन्स कि माउथ से लेके कहाँ तक एनस तक डेवलप होता है, ये दिया है पहला स्टेटमेंट, ठीक है, throughout the life develop होता है। स्टेटमेंट सेकंड दिया है urochordates bears vertebral column only in tail region throughout the life, which statement are correct. दूसरा दिया है कि जो यूरोकॉर्डेटा है वो कब वर्टिब्रल कॉलम कब उनमें देखने को मिलता है, केवल और केवल टेल रीजन में देखने को मिलता है और पूरी लाइफ में देखने को मिलता है। करेक्ट आंसर बताना है, ठीक है। फर्स्ट ऑप्शन दिया है both first and second statement are correct, B option दिया है first are correct and second are wrong, C option दिया है first wrong second correct and D option दिया है both first and second are wrong, ठीक है। चलिए बताना है यहाँ पर कौन सा करेक्ट आंसर होगा। तो चलिए देखते हैं कि करके देखिए, सिफेलोकॉर्डेटा की अगर हम बात कर लें तो इनमें हम देखते हैं कि इनमें जो नोटोकॉर्ड है और नोटोकॉर्ड है उसकी प्रेजेंस की अगर बात कर लें तो ये पूरी लाइफ भर रहता है, दैट मीन्स कि पूरी लाइफ साइकिल में इनके नोटोकॉर्ड डेवलप होता है, ठीक है। और अगर बात कर लें तो माउथ से लेके इंटीरियर से लेके पोस्टीरियर तक एनस तक पूरा फुल्ली डेवलप होता है। अच्छा, दूसरा दिया है कि यूरोकॉर्डेट्स में क्या होता है, वर्टिब्रल कॉलम विकसित होता है और कब विकसित होता है, जब ये लार्वल स्टेज होती है तो वहां से लेके पूरी लाइफ भर रहता है। तो क्या ये ट्रू है? तो आप कहोगे ऐसा बिल्कुल नहीं है। यूरोकॉर्डेट्स में क्या होता है, इनमें जब ये लार्वल स्टेज में रहता है, कब रह, कब लार्वल स्टेज में, ठीक है, लार्वल स्टेज, तो यहाँ पर क्या होता है, यहाँ पर इनकी टेल में केवल और केवल टेल रीजन में क्या होता है, नोटोकॉर्ड देखने को मिलता है, है ना, केवल और केवल टेल रीजन में नोटोकॉर्ड डेवलप होता है। और जब ये एडल्ट ग्रोथ की तरफ बढ़ता है तो ये टेल रीजन से भी नोटोकॉर्ड गायब हो जाता है, डिसअपियर हो जाता है। तो यहाँ पर आप कहोगे ऑप्शन सी होगा फर्स्ट, सॉरी ऑप्शन बी होगा, फर्स्ट करेक्ट है एंड सेकंड क्या है, रॉन्ग है, ठीक है। इसमें फर्स्ट स्टेटमेंट करेक्ट है एंड सेकंड स्टेटमेंट इसमें सही नहीं है। तो आप बताओगे <coughs> ऑप्शन बी हो जाएगा यहाँ पर करेक्ट आंसर, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर 15 देखते हैं।
Presence of notochord throughout the life and length of the body is a feature of. आपको बताना है नोटोकॉर्ड थ्रू आउट द लाइफ, पूरी लाइफ साइकिल में उनके प्रेजेंट रहती है। और दूसरी चीज दिया है throughout the life and length of the body, that means कि अपर सॉरी एंटीरियर से पोस्टीरियर तक प्रेजेंट होता है। ऑप्शन दिया है यूरोकॉर्डेट्स में, इनवर्टिब्रेट्स में, वर्टिब्रेट्स में या फिर सिफेलोकॉर्डेट्स में। आपको बताना है कि कहाँ पर ये करेक्टर देखने को मिलता है। The presence of notochord is in पूरी लाइफ साइकिल में होगा और लेंथ पूरी बॉडी में आपको देखने को मिलेगा, ठीक है। दैट मीन्स कि एंटीरियर से लेके पोस्टीरियर तक। तो ये आपको पता है कहाँ पर देखने को मिलता है, सिफेलोकॉर्डेट्स में, है ना। सिफेलोकॉर्डेट्स की बात कर लें तो इनकी पूरी लाइफ साइकिल में आपको नोटोकॉर्ड डेवलप मिलेगा। उसके साथ साथ बात कर लें तो ये इनके पूरे लाइफ में लाइक कि एंटीरियर से माउथ से लेके एनस तक डेवलप होता है, ठीक है। ऑप्शन डी हो जाएगा यहाँ पर करेक्ट आंसर। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। Find the wrongly matched pair. Animal excretory organs दिया है और एक स्ट्रक्चर दिया है, ठीक है। एनिमल्स दिया है एक साइड और दूसरे साइड उनका एक्सक्रीशन का ऑर्गन दिया है। पहला दिया है बलेनोग्लासस, उसके लिए दिया है प्रोबोसिस ग्लैंड, <coughs> ठीक है। अर्थवॉर्म दिया है नेफ्रिडिया, ग्रासहोपर दिया है मालपीघियन ट्यूब्यूल्स, प्रॉन दिया है फ्लेम सेल्स एंड एम्फीऑक्सस दिया है प्रोटोनेफ्रिडिया। आपको इसमें से रॉन्गली मैच्ड पेयर बताना है, ठीक है। <coughs> चलिए इनमें से बताना है कि कौन सा एक पेयर है जो मैच नहीं कर रहा है। बलेनोग्लासस है, अर्थवर्म है, ग्रासहोपर है, प्रॉन है या फिर एम्फीऑक्सस है। तो चलिए देखते हैं एक एक करके। देखिए बलेनोग्लासस में आपको पता है कि हमने पढ़ा है प्रोबोसिस पाई जाती है, हेड पाई जा सॉरी कॉलर पाई जाती है, है ना। तो यहाँ पर प्रोबोसिस ग्लैंड पाई जाती है जो कि एक्सक्रीशन में हेल्प करती हैं। अर्थवर्म आपको पता है फाइलम एनिलिडा का मेंबर है और इसमें भी नेफ्रिडिया ही पाई जाती हैं। ग्रासहोपर की बात कर लें, ये भी हमने पढ़ा है, मालपीघियन ट्यूब्यूल्स देखने को मिलती है, फाइलम आर्थ्रोपोडा का मेंबर है। यहाँ पर प्रॉन में प्रॉन में फ्लेम सेल्स नहीं होती हैं, बल्कि यहाँ पर बात कर लें तो क्या होती है, <coughs> सॉरी फ्लेम सेल्स की जगह यहाँ पर होती है ग्रीन ग्लैंड, ग्रीन ग्लैंड्स होती हैं, ना कि फ्लेम सेल्स। फ्लेम सेल्स आपको कहाँ पर देखने को मिलती हैं, तो फ्लैट वर्म्स जैसे कि प्लेटिहेल्मिन्थीस के मेंबर्स में देखने को मिलती हैं। एम्फीऑक्सस में क्या देखने को मिलता है, प्रोटोनेफ्रिडिया, ठीक है। तो यहाँ पर क्या है, इनकरेक्ट पूछा है, ऑप्शन डी हो जाएगा यहाँ पर इनकरेक्ट, ठीक है। प्रॉन में फ्लेम सेल्स नहीं बल्कि क्या देखने को मिलती हैं, तो green gland as a excretory organ देखने को मिलती है, ठीक। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। Select the incorrect statement.
With respect to cyclostomate, Cyclostomata के लिए आपको यहाँ पर क्या है स्टेटमेंट दिए हैं और इनमें से आपको रॉन्ग बताना है, ठीक है। चलिए फर्स्ट ऑप्शन दिया they lack scales and paired fin, इनमें कोई भी स्केल्स नहीं होती है और ना ही इनमें कोई फिन होते हैं, लाइक की पेयर्ड फिन होते हैं, ठीक है। बी ऑप्शन दिया they have circular mouth with jaw, इनमें सर्कुलर माउथ होता है और जबड़ा होता है। सी ऑप्शन दिया है they bear six to fifteen pairs of gills, इनमें सिक्स से लेके फिफ्टीन पेयर्स तक गिल्स देखने को मिलते हैं। डी ऑप्शन दिया है they migrate to deep sea for spawning, choose the most appropriate answer and बताना है आपको इनमें से कौन सा आंसर करेक्ट है। फर्स्ट दिया है A and B only correct है, बी ऑप्शन दिया है B and C only correct है, सी दिया है B and D only correct है एंड डी ऑप्शन दिया है कि ए एंड डी ओनली यहाँ पर करेक्ट है, ठीक है। चलिए इनमें से कौन सा करेक्ट आंसर है बताना है, यहाँ पर आपको इनकरेक्ट बताना है, ठीक है। इनकरेक्ट स्टेटमेंट पूछा है, ध्यान रखेंगे। तो चलिए एक एक करके देखते हैं। पहला दिया है कि इनमें स्केल्स और पेयर्ड फिन्स नहीं होते हैं, तो बिल्कुल सही है। दूसरा दिया है सर्कुलर माउथ होता है विथ जा, विथ जा नहीं होता है, विदाउट जा होता है, ठीक है। ये होता है विदाउट जा, विदाउट जा होता है, लाइक इनमें जबड़ा नहीं होता है, तो ये तो गलत हो गया, ठीक है। दूसरा तीसरा दिया है they bear six to fifteen pairs of gill, जो कि बिल्कुल सही है। एंड लास्ट दिया है they migrate to deep sea for spawning, ये भी सही नहीं है, ठीक है। तो यहाँ पर आपसे इनकरेक्ट ही पूछा है, क्या हो जाएगा ऑप्शन, ऑप्शन सी हो जाएगा। देखिए क्लियरली ऑप्शन सी हो जाएगा यहाँ पर करेक्ट आंसर, ठीक है। ये माइग्रेशन शो करते हैं कहाँ से, ये सी वाटर से कहाँ पर माइग्रेट करते हैं, तो फ्रेश वाटर में माइग्रेट करते हैं, तो यहाँ पर ऑप्शन सी हो जाएगा, इनकरेक्ट पूछा है, ठीक है। सिफेलोकॉर्डेट्स के लिए ऑप्शन सी हो जाएगा करेक्ट आंसर। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 18 देखते हैं। Match the name of the animals, column first में एनिमल्स दिए हैं with one characters, column second में उनके करेक्टर्स दिए हैं and the phylum class, column third में उनके फाइलम और क्लास दिए हैं, ठीक है। Column first second and third दिए हैं, आपको बताना है। पहला दिया है एडम्सिया, इसके लिए दिया है रेडियल सिमेट्रिकल होता है और एग्जाम्पल दिया है पोरीफेरा का मेंबर है, ठीक है। दूसरा दिया है पेट्रोमाइजोन, एक्टोपैरासाइट है, इसके लिए दिया है ये साइक्लोस्टोमेटा का मेंबर है। सी ऑप्शन दिया है वो दिया है लिकाई एकाई एकाइथोफिस ये दिया है टेरेस्ट्रियल होता है और इसमें दिया है ये रेप्टाइल्स का मेंबर है। लास्ट में दिया है लिमुलस, लिमुलस के लिए दिया है body covered by chitinous exoskeleton and example दिया है कि ये पीसेस का मेंबर है। NEET में पूछा हुआ क्वेश्चन है। तो चलिए बताना है आपको कि इनमें से कौन सा एक क्या है करेक्ट पेयर है, ठीक है, column first second and third. तो बताना है कौन सा एक करेक्ट पेयर है इनमें बताना है। तो देखिए अगर हम बात कर लें एडम्सिया की, आपको पता है किसका मेंबर है एडम्सिया। अगर बात करें सीलेंट्रेट्स का मेंबर है, नहीं ना कि पोरीफेरा का, ठीक है। दूसरा दिया है पेट्रोमाइजॉन, पेट्रोमाइजॉन ही सही है क्योंकि ये किसका मेंबर है, एक्टोपैरासाइट है। मछलियों में ये बाहर से पैरासाइट होता है और साइक्लोस्टोमेटा का मेंबर है, ठीक है। तो यहाँ पर ऑप्शन बी हो जाएगा करेक्ट। चलिए बढ़ते हैं आगे नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन नंबर 19 देखते हैं। पेरेंट्स ऑफ एमोनोसाइट लार्वा सोर्स, अमोनो अमोनो सॉरी अम, क्या दिया है, parent parents of ammocoete larva show, ammocoete larva के पेरेंट्स क्या दिखाते हैं या कौन सी चीज है उनमें देखने को मिलती है। फर्स्ट ऑप्शन दिया है पेयर्ड फिन्स, बी ऑप्शन दिया है प्लेकॉइड स्केल्स, सी ऑप्शन दिया है catadromous migration and D option दिया है इनमें एनाड्रोमस माइग्रेशन देखने को मिलता है। एनाड्रोमस माइग्रेशन की बात की थी हमने, तो ये क्या होता है, ये बेसिकली देखने को मिलता है, ठीक है, यही देखने को मिलता है। और यहाँ से क्या होता है, मेराइन हैबिटेट से निकलकर मछलियां कहाँ जाती हैं, फ्रेश वाटर में, <coughs> ठीक है, कहाँ पर जाती हैं, फ्रेश वाटर में। क्यों, अपने ब्रीडिंग सीजन में। तो ये मूव करती हैं कहाँ से, मेराइन से फ्रेश वाटर की तरफ मूव करती हैं। तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, ऑप्शन डी ही हो जाएगा। इसका एग्जाम्पल भी हमने देखा था लैम्प्रे, है ना, एग्जाम्पल भी आप ध्यान रखोगे क्या था, लैम्प्रे। इसके बाद कर लें तो ये माइग्रेट करती है, एनाड्रोमस माइग्रेशन को शो करती है। और बात करें मेराइन वाटर से, समुद्र से निकलकर जब इसको रिप्रोडक्शन करना है, इसका ब्रीडिंग सीजन होता है, तो उस टाइम पर ये मेराइन से निकलकर फ्रेश वाटर में जाती है और वहां पर डेवलप करती है। जब वहां पर क्या होता है, वहां पर ये लार्वा ग्रोथ करके वापस एडल्ट बनेगा, तो एडल्ट फिर से मूव करके समुद्र में चला जाता है, ठीक है। तो ये ध्यान देंगे, ये होता है एनाड्रोमस माइग्रेशन, ठीक है। चलिए बात करते हैं आगे next question, question number 20, branch of zoology dealing with the study of fishes is called. Study of fishes क्या कहलाती है? फर्स्ट दिया है आर्थ्रोलॉजी, बी दिया है इक्थियोलॉजी, सोरोलॉजी या फिर हर्पेटोलॉजी। आपको बताया गया है, चलिए बताएंगे क्या है study of fishes and fish research.
तो ये सबको पता होगा, इसको कहते हैं क्या, इक्थियोलॉजी, है ना। इक्थियोलॉजी में क्या करते हैं, स्टडी ऑफ फिशेस और जो भी फिशेस से रिलेटेड रिसर्च है वो इसमें की जाती है। सौरोलॉजी की बात कर लें, स्टडी ऑफ लिजार्ड होती है, और हर्पेटोलॉजी की बात कर लें तो इसमें study of reptiles and amphibians आते हैं, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है question number 21, which one of the following is a catadromous fishes. इनमें से कौन सी एक केटाड्रोमस फिश है? फर्स्ट ऑप्शन दिया है हिल्सा स्पीसीज, बी ऑप्शन दिया है मिस्ट, मिस्टस स्पीसीज, सी ऑप्शन दिया है एंगुला स्पीसीज, डी ऑप्शन दिया है शना स्पीसीज। आपको बताना है इनमें से कौन सी एक केटाड्रोमस स्पीसीज है। केटाड्रोमस का मतलब क्या होता है कि ये मोस्टली अगर बात करें तो ये क्या होती है, फ्रेश वाटर होती है, बट क्या होता है, माइग्रेट करती है। ये फ्रेश वाटर से माइग्रेट करती, जैसे एनाड्रोमस की बात की थी ना, एनाड्रोमस में हमने देखा था कि माइग्रेट कहाँ से करते हैं, वो मेराइन से, समुद्र से कहाँ पर आती हैं, पानी में, फ्रेश वाटर में आती हैं वो ब्रीडिंग सीजन में। ऐसे ही केटाड्रोमस जो होती हैं वो फ्रेश वाटर से कहाँ पर मूव करती हैं, समुद्र में मूव करती हैं। और ये है ईल मछली, जिसको क्या बोला जाता है, हिल्सा के नाम से जनरली जाना जाता है, ठीक है, सॉरी ईल मछली, इसको इंगुला स्पीसीज बोला जाता है। तो केटाड्रोमस की बात करेंगे आप, ये केटाड्रोमस माइग्रेशन शो करती है ईल मछली, जिसका साइंटिफिक नेम एंगुला स्पीसीज है, ठीक है, ध्यान रखेंगे। ईल मछली क्यों बोलते हैं, क्योंकि उसका जो बॉडी है वो पतला होता है, ठीक है, सांप के जैसा लगभग दिखता है, उसको इसलिए ईल बोलते हैं। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 22 देखेंगे। One of the following animal belongs to Cyclostomata. Cyclostomata का कौन सा एक मेंबर है बताना है। फर्स्ट ऑप्शन दिया है कना, बी ऑप्शन दिया है लोरिस, सी ऑप्शन दिया है डोडो एंड लास्ट ऑप्शन दिया है पेट्रोमाइजोन। आपको पता ही होगा इसमें से कौन सा एक मेंबर है जो किसका मेंबर है, साइक्लोस्टोमेटा का। तो ये आप भली भांति परिचित होंगे, ये है पेट्रोमाइजोन, है ना, जो कि एक्सटर्नल एक्टोपैरासाइट होता है बाकी फिशेस पर। ऑप्शन डी हो जाएगा। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, question number 23, torpedo is commonly known as. Torpedo को कॉमनली किस नाम से जाना जाता है? फर्स्ट ऑप्शन दिया है सकर फिश, बी ऑप्शन दिया है इलेक्ट्रिक रे, सी ऑप्शन दिया है ग्लो फिश या फिर सी हॉर्स। तो आपको पता है टारपीडो को किस नाम से जानते हैं, इलेक्ट्रिक रे फिश के नाम से जानते हैं। क्यों? क्योंकि इसकी बॉडी में एक तरह का इलेक्ट्रिक जनरेट और ये इतना होता है लगभग सा फिशेस का करेक्टर है। Tail and venous heart, tail और उनमें वीनस हार्ट देखने को मिलता है। बी ऑप्शन दिया है वीनस हार्ट एंड गिल्स देखने को मिलते हैं। सी ऑप्शन दिया है गिल्स एंड टेल देखने को मिलती है। डी ऑप्शन दिया है स्केल्स एंड गिल्स देखने को मिलते हैं। आपको बताना है कि इनमें से कौन से फिशेस के करेक्टर्स हैं, ठीक है।
फिशेस के करेक्टर्स हैं, तो आपको पता है फिशेस में क्या होता है, फिशेस में वीनस हार्ट और गिल्स देखने को मिलते हैं, ठीक है, ऑप्शन बी हो जाएगा। चलिए next question, select an anadromous fishes. Again anadromous और केटाड्रोमस मैंने बताया, एनाड्रोमस का मतलब आप यहाँ पर लिख लीजिएगा, ठीक है। चलिए एनाड्रोमस, एनाड्रोमस माइग्रेशन होता है एक, और दूसरा क्या होता है, ये होता है केटाड्रोमस, केटाड्रोमस माइग्रेशन। इनमें अंतर क्या है अगर पूछा जाए तो देखिए केटाड्रोमस और एनाड्रोमस में आप ध्यान रखेंगे, एनाड्रोमस माइग्रेशन में क्या होता है, ये मैराइन से मूव करती हैं, कहाँ पर, मैराइन से, ये आप ध्यान रखेंगे ये मूव करती हैं कहाँ पर, फ्रेश वाटर में, ठीक है। For their breeding season, breeding season में जब इनको रिप्रोडक्शन करना होता है तो मैराइन से कहाँ पर मूव करती हैं, फ्रेश वाटर में। और जो केटाड्रोमस होती हैं ये फ्रेश वाटर से, फ्रेश वाटर से मूव करती हैं कहाँ पर, ये मूव करती हैं मैराइन हैबिटेट में, ठीक है, मैराइन हैबिटेट में कह सकते हो, ठीक। तो मैराइन हैबिटेट में मूव करती हैं केटाड्रोमस, जबकि इनको कब करना है, जब इनको ग्रोथ करनी है या फिर कह दो, कह दो सीधे सीधे रिप्रोडक्शन करना है। तो इनमें आपसे पूछा है एनाड्रोमस, एनाड्रोमस इनमें से कौन सा है, हिप्पोकैम्पस है, पेट्रोमाइजॉन है, एक्जोसीटस है या फिर एनाबस है। एनाबस, पेट्रोमाइजॉन, एक्जोसीटस या फिर एनाबस है। तो इसमें आपको पता है कौन सी है, पेट्रोमाइजॉन, है ना। पेट्रोमाइजॉन क्या है, एक एनाड्रोमस करने वाली मछली है और ये आपको पता है किसका मेंबर है, साइक्लोस्टोमेटा का मेंबर है। साइक्लोस्टोमेटा के मेंबर्स में अगर पेट्रोमाइजॉन की बात कर लें तो ये एक्टोपैरासाइट होता है, मछलियों पर क्या होता है, पैरासाइट होता है, ठीक है। चलिए ऑप्शन बी हो जाएगा। ये आप ध्यान रखिएगा एनाड्रोमस और केटाड्रोमस क्या है। एनाड्रोमस माइग्रेशन क्या होता है, जब ब्रीडिंग सीजन आता है तो मछलियां क्या करती हैं, समुद्र से मूव करती हैं कहाँ पर, जो फ्रेश वाटर है, नदियां हो गई, तालाब हो गए, ठीक है, ऐसी जगह आ जाती हैं। यहाँ पर फिर ये क्या करती हैं, अंडे देती हैं, उनसे लार्वा बनते हैं। लार्वा फिर वापस से जब एडल्ट ग्रोथ की तरफ बढ़ता है, ये जब वो डेवलप होता है तो जब एडल्ट हो जाता है वापस से वो कहाँ चला जाता है, वो समुद्र में चला जाता है, ठीक है। ऐसे ही क्या होता है, जो केटाड्रोमस करने वाली मछलियां हैं तो ये भी मैराइन, मैराइन में कब जाती हैं, जब इनको क्या करना है, रिप्रोडक्शन करना है, तो ये फ्रेश वाटर से मतलब नदियों से निकल के कहाँ चली जाती हैं, समुद्र में, वहां पर अंडे देंगी, अंडों से फिर जब क्या होगा, बच्चा निकलेगा बाहर तो वो फ्रेश वाटर में, ठीक है। तो ये ध्यान रखेंगे आप, दोनों चीजें याद रखेंगे।
चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, the larva of Petromyzon is known as. Petromyzon के लार्वा को किस नाम से जानते हैं? फर्स्ट ऑप्शन दिया है रेडिया, सेकंड ऑप्शन दिया है स्पेट, सी ऑप्शन दिया है एमोनोसाइट एंड डी ऑप्शन दिया है टॉर्नेरिया। आपको बताना है पेट्रोमाइजोन का जो लार्वा है वो क्या होता है, किस नाम से उसको जाना जाता है, ठीक है। चलिए तो ये आपको पता ही होगा, इसको अमोसाइट कहते हैं, ठीक है। ऑप्शन सी हो जाएगा यहाँ पर करेक्ट आंसर, ठीक है। तो चलिए आज के session के लिए इतना ही, मिलते हैं आपसे नेक्स्ट session में बहुत सारे और क्वेश्चन के साथ, ठीक है। तो चलिए पढ़ते रहिए, अपना ख्याल रखिए। Okay, thank you class.